दुनिया में एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है ट्विटर, जिसमें पिछले कुछ दिनों में बहुत हलचल मच चुकी है। जब से दुनिया के सबसे अमीर आदमी elon musk ने ट्विटर को खरीदा है, तब से या तो elon musk खुद लोगों को नौकरी से निकाल रहे हैं या लोग ट्विटर की नौकरी छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। ये समय ऐसा है जब लोगों को समझ नहीं आ रहा कि ट्विटर आने वाले दिनों में ट्विटर पे क्या होगा। elon musk का कहना था कि जिन लोगों को ब्लू टिक चाहिए, यानी कि जिन लोगों को वेरीफाइड टिक चाहिए, उनको अब पैसा देना पड़ेगा लगभग आठ डॉलर, जिसका मतलब है कि 700 से 750 रुपए के आसपास आपको देना पड़ेगा पैसा हिंदुस्तान में अगर आप रहते हैं, अगर आपको वेरीफाइड टिक चाहिए। कई सारे लोगों का कहना था कि इतना पैसा तो नेटफ्लिक्स का जो सब्सक्रिप्शन है उसमें भी नहीं देना पड़ता। इसी समय के अंदर koo, जो एक हिंदुस्तानी ऐप है, वो कई लोगों ने Download करना शुरू किया, सिर्फ देश में ही नहीं बल्कि देश के और कई सारे जो दुनिया के और कई सारे जो देश हैं वहां पे। क्या ऐसा हो सकता है कि अगले कुछ सालों के अंदर जिस जगह ट्विटर है वहां पे एक हिंदुस्तानी ऐप हो? यही सवाल लेके हम koo के CEO और को फाउंडर के पास पहुंचे हैं, aprameya radhakrishna. आपसे शुरुआत में जानना चाहूंगी अप्रमेय, जब आपने koo लॉन्च किया था, जो जितना समय ट्विटर को 16 सालों में लगा पहुंचने के लिए, आपने 2 साल के अंदर टेक्नोलॉजी के साथ एक ऐप लॉन्च किया। कई सारे जो नेता हैं हिंदुस्तान के, हम प्रधानमंत्री की बात करें, गृह मंत्री की बात करें, वो भी koo पे हैं, अपनी ओपिनियंस एक्सप्रेस करते हैं। इस समय ट्विटर में भूकंप मचा हुआ है, लोगों को नहीं समझ आ रहा कि ट्विटर अगले आने वाले समय में ये जो ऐप है किस शक्ल के अंदर ये ऐप होगा। हो सकता है सारी चीजें इस ऐप के ऊपर हो, हो सकता है सिर्फ ओपिनियन हो। क्या आपको लगता है कि ये सही समय है कि हिंदुस्तान का एक ऐप ग्लोबली एक वो पोजीशन ले ले जो आज ट्विटर की है?
हाँ, अभी ट्विटर का नया ओनर elon musk, वो वो बोल रहे हैं कि आठ डॉलर चार्ज करेंगे, सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ इंडिया में। तो बहुत सारे लोगों को ये पे नहीं करना है। एक ये रीज़न है ऑल्टरनेटिव ढूंढने का। और बा, बाकी सारे लोगों को ये जो ओनरशिप चेंज है उनको पसंद नहीं है कि you know एक billionaire, richest man in the world, हमारा ओपिनियंस को कंट्रोल करेंगे, वो सब डाउट है उनके मन में। और प्रोडक्ट कैसे होगा, ये माइक्रो ब्लॉगिंग ही रहेगा, एक्सप्रेशन रहे, रहेगा या पेमेंट ऐप बन जाएगा, ये पता नहीं है लोगों को। तो ये सब कन्फ्यूजन में आ, बहुत सारे लोग ऑल्टरनेटिव देख रहे हैं। और हमारा जो ऐप है दो साल में जो बनाया है, वो सिर्फ एक ही ऐप है दुनिया में जहाँ पे लाइक टू लाइक है। ट्विटर में जो फीचर्स है वो है और उससे ज़्यादा भी है, और लैंग्वेजेस भी जुड़ जुड़ चुके हैं। तो ये मौका है हमारा जाके बताने के लिए दुनिया को कि हमारा प्रोडक्ट है अच्छा है और फ्री में देंगे। और अगर इतना बोलेंगे तो लोग आ जाएँगे। ये Brazil में अभी दो दिन में बहुत सारे लोग आए, नंबर वन ऐप बन गए Brazil में koo.
क्या आपको ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान की बात करें, दुनिया में तो हो सकता है कि एक अमेरिकन के लिए आठ डॉलर पे करना कोई बहुत बड़ी बात ना हो, लेकिन सात सौ पचास रुपये, सात सौ पचास हो सकता है ज़्यादा भी हो जाए। इतना पैसा क्या आपको लगता है कि हिंदुस्तानी नहीं देगा एक ब्लू टिक के लिए? क्योंकि जैसे ही elon musk ने ये कहा, एक अकाउंट था ट्विटर पे जीसस के नाम पे जिसको ब्लू टिक मिल गया था, उससे खूब हड़कंप मचा। क्या आपको लगता है कि ये जो, क्योंकि elon musk का कहना है कि ट्विटर घाटे में जा रहा है, इस वजह से पैसे कमाने के नए जरिए निकालने पड़ेंगे, क्या आपको लगता है कि हिंदुस्तानी इतना पैसा नहीं देगा एक टिक के लिए?
नहीं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एक फंडामेंटल राइट है। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का टर्म जो है उसमें भी फ्री है, फ्रीडम, तो उसको उसके लिए चार्ज करना और प्रायोरिटी देना, जो पैसे देते हैं उनका बात ज़्यादा है और जो पैसे नहीं देते उनका बात कम है, ये डिस्क्रिमिनेशन अच्छा नहीं है। जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है वो you know depending on the weightage of what you say, how right wrong you are should be decided by the crowd. So इस जगह में चार्ज करना बिल्कुल ही अच्छा नहीं है और इंडियंस ही नहीं, अमेरिकन्स भी नहीं देना चाहते हैं।
आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगी, अगर आपको एक नसीहत देनी हो, एक एडवाइस देनी हो elon musk को, आप उनको इस समय क्या, क्या एडवाइस देंगे कि क्या करना चाहिए?
जो भी वो कर रहे हैं koo के लिए बहुत अच्छा है। वो हमारा एक्चुअली सीएमओ है, वर्ल्ड्स रिचेस्ट मैन, और जो कर रहे हैं वो करते रहें ताकि हम एडवांटेज ले सकें।
तो जो elon musk कर रहे हैं वो koo के लिए बहुत अच्छा है और हो सकता है कि अगले आने वाले सालों में हम ये देखें कि जिस जगह इस समय ट्विटर खड़ा है वहां पर हिंदुस्तान का एक ऐप koo अपनी जगह बना के वहां पे खड़ा हो। कैमरा पर्सन अजय ठाकुर के साथ ऐश्वर्या पालीवाल, आज तक।
वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।